देशी गुल प्रियंका चोप्रा के दिल में किसी देशी बॉय ने नहीं बलकि विदेशी बॉय ने ली हैं अंट्रियां और प्रियंका ने भी देशी बुंडों को छोड़ कर अमेरिकन सिंगर और एक्टर निक जोनस को कह दिया कोई तुमसा नहीं जी हाँ विदेश में इन अंजाना अंजानी के शुरू हुई लव स्टोरी अब शाधी तक पहुँच चुकी है 36 साल के प्रियंका 25 साल के अमेरिकन सिंगर और एक्टर निक जोनस के साथ शाधी करने वाली हैं दोनों की पहली मुलाकात की बात करें तो पहली बार प्रियंका निक एक दूसरे से क्वांटिको के सेट पर एक कॉमन फ्रेंट के जर्ये मिले थे साल 2017 में फिर दोनों मैट गाला इविंट में एक साथ नजर आए फिर दोनों को साथ में जब बेसबॉल के मैच के दौरान देखा गया तो अफेर की खबरों को हवा मिली इसके बाद दोनों की मुलाकातों का सिलसिला चलता ही रहा और सोशल मीडिया पर दोनों की तस्वीरों ने खूब सुर्खियां बटोरनी शुरू की सोचल मीडिया पर भी प्रियंका को लेकर निक की दिवान की खूब देखी गई निक प्रियंका की तस्वीर पर लव इमोजी के साथ पोस्ट करते और सोचल मीडिया पर प्रियंका निक के ये पोस्ट वाइरल हो जाते याद होगा जब प्रियंका निक के साथ उनके कजन की शाधी अटेंट करने न्यू जर्सी पहुंची थी कहा जाता है कि निक ने प्रियंका को पहली बार यही प्रपोस्ट किया था वहाँ निक ने प्रियंका को अपने फैमिली मेंबर से भी मिलवाया इसके बाद प्रियंका ने भी निक को अपनी फैमिली से मिलवाया अब खबर आ रही है कि प्रियंका और निक ने शादी करने का फैसला ले लिया है प्रियंका ने सल्मान खान की फिल्म भारत छोड़ दी है जिसके बारे में अलियाबाद जफर ने अनॉंसमेंट की उन्होंने ट्वीट किया अब भला इस ट्वीट से ट्यूब लैड ज्रेसे दिमाग वाले को भी समझ आ जाएगा कि प्रियंका की शादी हो गई है पक्की अभी वैसे प्रियंका और निक की साइट से शादी की कोई अनॉंसमेंट नहीं हुई है लेकिन चल्द ही होने की उम्मीदे है